Good morning everyone, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और होली है तो सब लोग अपने अपने काम में व्यस्त होंगे, हम भी आज व्यस्त हैं। देखिए कल रात को ही भिगा दिए थे चना दाल। इसमें भिगाने से पहले हम मीठा सोडा डाल दिए थे, उसके बाद इसमें पानी डाले थे, रात भर फूला है और अभी इसको छान दिए हैं। इसमें ऊपर से पानी नहीं डालेंगे क्योंकि ये इसमें मीठा सोडा है तो ऊपर से पानी डालेंगे तो धुल जाएगा तो फिर अच्छा नहीं होगा। ऐसे बस इसको अभी इसका पानी निकलने देंगे। उसके बाद इसको सूती कपड़े पे, कॉटन मोटा कपड़ा पे इसको फैला देंगे ताकि इसका सारा पानी अच्छे से सोख ले। और ये देखिए एक कॉटन का मेरे पास मोटा सा बेडशीट है, उसी पे हम ये चना दाल फैला देंगे पूरा एकदम बढ़िया से, ताकि इसका पानी जल्दी से सूख जाए। तब से हम अपना खाना भी बना लेंगे और ये मेरा आराम से मतलब इसका पानी भी सूख जाएगा। इसको देखिए एकदम पतले में फैलाएंगे। ये हम चना दाल भिगाए थे, नमकीन बनाएंगे घर में और चना दाल मूंगफली बेसन का नमकीन बनाएंगे। तो अभी देखिए एकदम बढ़िया इसको पतले में बेडशीट पे पूरा फैला देंगे ताकि जल्दी से इसका पानी सूख जाए। और जब से इसका पानी सूखेगा मेरा खाना भी बन जाएगा। खाना बनाने के बाद ये हम नमकीन बनाएंगे और उसके बाद इसमें पहले डालने के लिए हम मसाला तैयार करेंगे। ये नमकीन मसाला हम बाहर से नहीं मंगाते, हम घर में खुद बनाते हैं। तो ये देखिए ये है खड़ा धनिया और ये है मरीच और जीरा। खड़ा धनिया सूखा और मरीच जीरा, ये तीनों को भून लेंगे, धीमी आंच पे भूनेंगे। और जब धनिया और मरीच और जीरा थोड़ा सा खुशबू आने लगता है, चटकने लगता है, तब बंद कर देंगे। और ये है लाल मिर्च। तो मिर्ची पाउडर बाज़ार का हम नमकीन में नहीं डालेंगे, बस थोड़ा सा कलर के लिए डालेंगे और तीखा के लिए ये घर का पीसेंगे इसको। घर का पीसा हुआ मिर्च का तीखा मतलब अलग ही होता है, उसका स्वाद बहुत ही मस्त होता है। तो अभी हम बस मिर्ची को पीसेंगे, घर का ही डालेंगे नमकीन में। तो ये देखिए मेरा मसाला भुना चुका है, अब इसको ठंडा करके पीस लेंगे। और ये देखिए मेरा मसाला ठंडा हो चुका है और इसमें अब एक चीज़ और मिलाएंगे जो कि नमकीन की जान है। ये देखिए ये है टैटर, इसको टैटर बोलते हैं। आ, ये डालने से नमकीन में जो चटपटा खट्टापन आता है ना, इसी को डालने से आता है। ये बहुत ही मतलब इसका स्वाद बहुत ही चटपटा होता है। बस इतना जितना हम आपको दिखाएं इतना दो ढोका डाले हैं इतना, और उतने में ही मेरा नमकीन पूरा एकदम मस्त चटपटा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए मेरा मसाला पीस चुका है।
महीन एकदम पीस लिए हैं और मेरा खाना भी बन चुका है। अब चल रहे हैं दाल देखते हैं मेरा दाल। तो ये देखिए मेरा दाल भी पूरा एकदम बढ़िया से तैयार है, पूरा पानी सूख गया है। और ये अब ये देखिए थोड़ा सा भी पानी हाथ में नहीं लग रहा है, ये एकदम पूरा अच्छे से पानी सूख गया है। अब इसको छानेंगे। छानने के लिए हम तेल कढ़ाई में चढ़ा लिए हैं और मेरा तेल गर्म हो चुका। अब इसमें ज़्यादा नहीं, बस मतलब अंजुली से आधा अंजुली के लगभग ले करके दाल को डाल के इसको चलाएंगे। और इसको बनाने के लिए हम स्लैब पर बाकायदे चढ़ के बैठ गए हैं, क्योंकि ये छानने में ना बहुत टाइम लगता है। इतना दाल हमको छानने में कम से कम पौन घंटा एक घंटा लग जाएगा। तो इतने देर तक कौन खड़ा रहे यार, पैर <laughs> जवाब दे जाएगा। तो इसलिए हम स्लैब पर ही चढ़ के बैठ गए हैं और पूरा नमकीन छान लेंगे दाल वाला, उसके बाद ही उतरेंगे। <laughs> तो इसको चलाते रहेंगे, हमेशा चलाते रहेंगे जब तक कि ये दाल ऊपर ना आ जाए तेल में। ये देखिए दाल ऊपर आ चुका है और ये जो नीचे से बुलबुला निकल रहा है वो बुलबुला निकलना बंद हो जाए। उसके बाद दाल का कलर आपका एकदम डार्क गोल्डन हो जाता है, तब इसको निकाल लेंगे। और ये देखिए ऐसे ही पूरा दाल हम छान लेंगे, पूरा चना दाल जो है। तो ये देखिए चना दाल और मूंगफली हम छान लिए हैं, मेरा चना दाल और मूंगफली तैयार है। अभी इसमें एक चीज़ बाकी है, बेसन का सेवड़ा। तो चलिए उसको भी बनाते हैं, बेसन का सेवड़ा। तो बेसन का सेवड़ा बनाने के लिए बेसन ले लिए हैं और इसमें अब डालेंगे ये हींग, थोड़ा सा हींग डाल ले रहे हैं, बेसन है तो हींग तो ज़रूरी है। और ये हल्दी पाउडर थोड़ा सा डालेंगे, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, फूड कलर हम नहीं डालते हैं। और ये अजवाइन जीरा डाल दिए हैं। और उसके बाद इसमें अब डालेंगे नमक, और कुछ ज़्यादा मसाला इसमें नहीं डलता है, नमक डालेंगे। और इसमें हम मसाला नहीं डालेंगे क्योंकि हम जो नमकीन में का मसाला बनाए हैं वो इसमें मिक्स करेंगे तो ऊपर से वो मसाला हो जाता है, चटपटा हो जाता है, तो इसमें और मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी स्वादिष्ट हो जाएगा। तो बस इसमें अब डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल डाल करके इसको मिक्स करके तब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूँथेंगे। ये रिफाइंड ऑयल डालने से ये बहुत ही खस्ता बनता है और आ, मतलब चिपकता नहीं है एक में एक, सेवड़ा कढ़ाई में बनाने से चिपकता नहीं है और इससे बहुत ही खस्ता, बहुत ही अच्छा बनता है। तो ये देखिए ये बेसन हम ऑयल मिला लिए हैं पूरा, ये मेरा एकदम मतलब लड्डू बंध जा रहा है बेसन का। तो अब इसमें बस पानी एक ही बार में ज़्यादा नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है, इसको गूँथते जाना है। तो बस थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको गूँथ लिए हैं। अब इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे देखिए पानी लेते जाएँगे और इसको ना ज़्यादा गीला गूँथना है, ना ज़्यादा टाइट। इसको जैसे कि हम लोग आलू का पराठा बनाते हैं तो ये आटा थोड़ा ढीला ही बनाते हैं ना, उस तरीके से इसको गूँथना है, बस वैसे ही। तो बस हमारा तैयार है बेसन। और इसको बनाने के लिए ये देखिए हम ये बीच में एकदम फिक्स करेंगे। ये है मेरा लकड़ी वाला <laughs> सेवड़ा बनाने का। तो इसको एकदम बीचों बीच कढ़ाई के रखे हैं और बीचों बीच ही करेंगे, नहीं तो ऐसा ना हो कि ये बैलेंस बिगड़ जाए और ये कढ़ाई का तेल अपने ऊपर ही <laughs> पूरा गिर जाए। ऐसा नहीं, चूल्हे को और अपने पास खींच लिए हैं और सपोर्ट के लिए पीछे दीवार है तो इसको एक हाथ से हम दीवार में सपोर्ट दे रहे हैं और कढ़ाई के बीचों बीच तो रखे ही हैं। इसको बहुत सावधानी से बनाना पड़ता है इस वाले में और अगर हाथ से बनाने वाला मशीन है तो उससे बनाइए तो उससे तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन उसमें बहुत पतला आता है और नमकीन में पतला सेवड़ा हमको पसंद नहीं है, हमको मोटा ही बनाना था सेवड़ा, तो हम यही लकड़ी वाला ही ख़रीदे हैं, इसी पे हम बनाते हैं हमेशा। तो इसलिए थोड़ा सा इस पे बनाने में सावधानी चाहिए। अगर सावधानी नहीं किए, ध्यान नहीं दिए तो फिर वही <laughs> पूरा ये सेवड़ा बनाते समय कढ़ाई का अगर बैलेंस बिगड़ा तो पूरा सामने के साइड गिर जाएगा और हम जल जाएँगे। तो इसलिए थोड़ा सा सावधानी चाहिए। और इसमें बहुत जल्दी बनता भी है। देखिए दो ही बार में फटाफट से मेरा बन के सेवड़ा तैयार, उतना बेसन का दो बार में तैयार हो गया। और मशीन में रहता है तो फिर उसको एक बार भरो फिर बंद करो, फिर मेरे को मशीन वाला नहीं जमता, तो ये वाला बहुत अच्छा रहता है। तो इसमें हमारा हो गया। और इसमें अब देखिए जो मसाला बनाए हैं तो नमकीन में बड़ा चम्मच का तीन चम्मच अभी हम डाले हैं और बाद में कम होगा तो और मिक्स कर लेंगे। बहुत सारा मसाला बनाए हैं। ये मसाला बना के आप रख दीजिए, किसी भी चीज़ का कभी भी नमकीन बनाइए उसमें इसको डालिए तो अच्छा लगता है। तो ये देखिए इसमें हम लाल डेगी मिर्च डाले हैं थोड़ा सा कलर के लिए। मसाला डालने के बाद आ, इसको कलर के लिए थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं। उसके बाद ये जो घर में पीसे थे वो मिर्च पाउडर डाल दिए। ये मिर्च पाउडर से मस्त तीखा एकदम झन्नाटेदार बनता है। और इसमें काला नमक और थोड़ा सा वाइट नमक, ये दोनों नमक मिक्स करेंगे।
और अभी ये पूरा डल चुका है मेरा मसाला। इसको पलटे से ही मिक्स करेंगे क्योंकि मिर्चा है तो हाथ तो तीखा हो जाएगा, तो इसलिए पलटे से ही इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नहीं हाथ से भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम पलटे से कर रहे हैं। तो इसको एकदम बढ़िया से मिला लेंगे। तो ये देखिए मेरे नमकीन में सारा मसाला मिक्स होता है, एकदम बन के तैयार है। चना दाल, मूंगफली और बेसन का नमकीन घर पे बनाई, एकदम चटपटा, बाज़ार से भी मस्त नमकीन। आप लोग यकीन मानिए एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। जो मेरा सीक्रेट मसाला है ना टैटर, वो तो बाप रे डालिए, एकदम मस्त नमकीन बन के तैयार हुआ है। अगर ये नमकीन का recipe आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और जो देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ आप भी सब्सक्राइब करके मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मिलते हैं अगली ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।